हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्लास 11th कक्षा 11 का विषय Political Science, राजनीति विज्ञान। और राजनीति विज्ञान की जो आपकी पुस्तक है खंड ए, राजनीति विज्ञान के मूल आधार की इकाई दो का अध्याय चार, जिसका नाम है राज्य की अवधारणा, आवश्यकता, तत्व, संप्रभुता, परिभाषा एवं लक्षण। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों हमारा अध्याय। राज्य एक भूमिगत समाज है, यानी कि राज्य क्या है, एक भूमिगत समाज है जो शासक और शासितों में बटा होता है। यानी कि राज्य एक भूमिगत समाज है जो क्या है, शासक और शासितों में बटा होता है। शासक कौन होता है बच्चों? शासन करने वाला। और शासित यानी जिसके ऊपर वह शासन करता है वह होता है शासित। तो राज्य शासक और शासित वर्गों में बटा होता है और अपनी सीमाओं के क्षेत्र में आने वाली अन्य संस्थाओं पर सर्वोच्चता का दावा करता है। यह कौन कहते हैं? यह लॉस्की कहते हैं। राज्य क्या है? यह राजनीति शास्त्र का एक जटिल प्रश्न है। यानी राज्य क्या है, तो यह क्या है कि ये राजनीति शास्त्र का यानी कि पॉलिटिक्स का एक बहुत ही कठिन या जटिल क्वेश्चन है, प्रश्न है। प्रत्येक व्यक्ति राज्य का सदस्य होता है, यानी जो राज्य में निवास कर रहा है जो वह प्रत्येक व्यक्ति राज्य का सदस्य होता है, यानी राज्य का मेंबर होता है। और राज्य शब्द का प्रयोग प्रतिदिन अनेक बार किया जाता है, किंतु राज्य क्या है यह बहुत कम लोग समझते हैं। विभिन्न राजनीति शास्त्रियों ने राज्य को भिन्न भिन्न रूपों में समझा है, यानी अलग अलग रूपों में समझा है अलग अलग राजशास्त्रियों ने। कार्ल मार्क्स के अनुसार राज्य एक वर्गीय संस्था है, यानी कि क्लास स्ट्रक्चर है स्ट्रक्चर है। कुछ विचारक मानते हैं कि राज्य ऐसी वस्तु है जो संपूर्ण समाज की होने के साथ साथ संपूर्ण समाज के लिए है। यानी राज्य क्या है, एक ऐसी वस्तु है जो संपूर्ण समाज की होने के साथ साथ संपूर्ण समाज के लिए भी है। कुछ इसे शक्ति की व्यवस्था मानते हैं तो कुछ इसे लोक कल्याण की व्यवस्था मानते हैं। राज्य शब्द का रूपांतरण रूपांतर स्टेट लैटिन भाषा के स्टेटस से बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ किसी व्यक्ति के सामाजिक स्तर से होता है, परंतु धीरे धीरे इसका अर्थ बदला और बाद में इसका अर्थ सारे समाज के स्तर से हो गया। अब हम देखेंगे बच्चों राज्य की परिभाषाएं। तो राज्य की परिभाषाएं अलग-अलग विचारकों ने अलग-अलग अपने शब्दों में व्यक्त की हैं। तो चलिए देखते हैं राज्य की परिभाषाएं अलग-अलग विचारकों के अनुसार। भिन्न भिन्न लेखकों ने अलग-अलग लेखकों ने राज्य की अलग-अलग परिभाषाएं की है।
किसी ने राज्य को किसी अर्थ में प्रयुक्त किया है और किसी ने किसी अर्थ में। राज्य की कुछ प्रचलित परिभाषाएं निम्नलिखित है। पहली है अरस्तु ने लिखा है, यानी कि पहली परिभाषा हम परिभाषा हम किसके अनुसार देख रहे हैं? अरस्तु के अनुसार। तो अरस्तु कहते हैं राज्य परिवारों तथा ग्रामों का एक संघ होता है, यानी राज्य क्या होता है? परिवारों का और गांवों का एक संघ होता है, जिसका उद्देश्य एक पूर्ण तथा आत्मनिर्भर जीवन की स्थापना करना है, जिससे हमारा अभिप्राय सुखी और सम्माननीय रूप जीवन से है। दूसरा हम देखेंगे वुड्रो विल्सन के अनुसार राज्य की परिभाषा। तो वुड्रो विल्सन कहते हैं कि पृथ्वी के किसी निश्चित भाग में शांतिमय जीवन के लिए संगठित जनता को राज्य कहा जाता है। तीसरा हम देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय विधान के अनुसार राज्य की परिभाषा। तो हाल के अंतर्राष्ट्रीय विधान के अनुसार राज्य की स्थिति का ध्यान रखते हुए उसकी परिभाषा इस प्रकार की है। स्वतंत्र राज्य के लक्ष्य ये है कि उसका निर्माण करने वाला समाज स्थायी रूप से राजनीतिक ध्येय की प्राप्ति के लिए संगठित है। उसका एक निश्चित प्रदेश होता है और यह बाहरी नियंत्रण से मुक्त होता है। अब हम देखेंगे बच्चों की राज्य के तत्व, यानी राज्य किस किस से बना होता है। तो पहला है जनसंख्या, यानी जनसंख्या क्या होती है कि राज्य में रहने वाले जनों की संख्या, यानी कि राज्य में रहने वाले लोग, और जनसंख्या के बिना राज्य नहीं हो सकता। तो राज्य का पहला तत्व क्या है? जनसंख्या। दूसरा है निश्चित प्रदेश या भूमि, यानी राज्य की एक निश्चित प्रदेश होना चाहिए, राज्य की एक भूमि निश्चित होनी चाहिए। अब यह नहीं कहा जा सकता आदर्श रूप में कि कितनी भूमि होनी चाहिए, लेकिन कम से कम इतनी होनी चाहिए, प्राचीन विचारक ये मानते हैं कि इतनी भूमि होनी चाहिए जिससे कि उस राज्य में रहने वाले लोगों का भरण पोषण हो सके। तीसरा है सरकार। तो सरकार क्या है? सरकार राज्य का तीसरा मतलब ये महत्वपूर्ण अंग होता है, और राज्य एक ऐसी एजेंसी होती है जिसके द्वारा राज्य की इच्छा क्या होती है, प्रकट होती है और क्रियान्वित होती है। और सरकार के द्वारा ही क्या होता है, समाज में संगठन उत्पन्न होता है और शक्ति की स्थापना होती है। चौथा है प्रभुसत्ता। प्रभुसत्ता राज राजसत्ता का प्राण होता है, यानी राज्य का क्या होता है, ये एक ये राज्य की जान होती है, उसके प्राण होते हैं, और इसके बिना क्या होता है, राज्य नहीं बन सकता। राज्य सत्ता का अर्थ होता है राज्य की सर्वोच्च शक्ति, यानी राज्य की सबसे ऊंची शक्ति या सर्वोच्च शक्ति। अब हम देखेंगे बच्चों की राज्य और सरकार में क्या-क्या अंतर होते हैं। तो राज्य अमूर्त और सरकार मूर्त होती है, यानी राज्य क्या होता है, राज्य अमूर्त होती है, यानी राज्य की कोई मूर्त नहीं होती, वह दिखाई नहीं देती, और सरकार सरकार मूर्त होती है। राज्य एक अमूर्त धारणा है, जबकि सरकार एक मूर्त ठोस यंत्र है जो व्यक्तियों की निश्चित संख्या के योग से बनती है। दूसरा है सरकार राज्य की एजेंट होती है, और सरकार क्या होती है, राज्य की एजेंट होती है।
सरकार के माध्यम से राज्य अपनी इच्छा को प्रकट करता है, यानी अपनी इच्छा को लोगों को बताता है। सरकार राज्य के लक्षणों को, लक्ष्यों को पूरा करती है और सरकार क्या करती है, राज्य के जो लक्ष्य है, उसके जो एम्स है, उसको पूरा करती है और अपनी और अपनी सभी शक्तियां राज्य से अर्थात उसके सम, में सबसे महत्वपूर्ण तत्व जनता से ग्रहण करती है। तीसरा है सरकार राज्य का अंग है और सरकार क्या है, राज्य का अंग है। सरकार राज्य के लिए आवश्यक चार तत्वों में से एक है, जबकि राज्य अपने आप में एक व्यापक अवधारणा है। चौथा है राज्य के पास राजसत्ता है, सरकार के पास नहीं। राजसत्ता राज्य का एक महत्वपूर्ण अंग है। सरकार के पास राजसत्ता नहीं रहती, क्योंकि लोकतंत्र में जनता सरकार की सभी शक्तियों का स्रोत मानी जाती है। पांचवा है सरकार परिवर्तनशील, राज्य स्थायी। राज्य यानी कि सरकार तो परिवर्तनशील होती है, यानी कि सरकार बार बार बदल सकती है, लेकिन राज्य नहीं बदलता, राज्य स्थायी होता है। तो राज्य का अस्तित्व स्थायी होता है तथा सदैव एक जैसा रहता है। राज्य के लिए आवश्यक चारों तत्व का जहां संयोग होता है वहां राज्य बन जाता है, परंतु सरकार के अनेक रूप होते हैं तथा सरकार बार बार बदलती रहती है। अब हम देखेंगे राज्य और समाज में क्या क्या अंतर होता है। राज्य एक राजनीतिक व्यवस्था है, समाज एक सामाजिक व्यवस्था है। समाज से उन मनुष्यों का ज्ञान होता है जो परस्पर सामाजिक बंधन में रहते हैं। राज्य समाज का वह यंत्र होता है जिसके द्वारा समाज में शांति स्थापित की जाती है। यानी कि क्या होता है, राज्य एक राजनीतिक व्यवस्था है, जबकि समाज क्या है, एक सामाजिक व्यवस्था है। समाज से उन उन मनुष्यों का ज्ञान होता है जो परस्पर सामाजिक बंधनों में बंधे होते हैं, जबकि राज्य क्या है, राज्य समाज का वो एक यंत्र है, एक साधन है जिसके द्वारा समाज में शांति स्थापित की जाती है। दूसरा है समाज के पास प्रभुसत्ता नहीं रहती, यानी समाज के पास क्या है, प्रभुसत्ता नहीं रहती और राज्य के पास रहती है। राज्य के कानून भंग करने पर राज्य द्वारा दंड दिया जाता है, यानी समाज के पास क्या रह, क्या नहीं रहती, प्रभु सत्ता नहीं रहती, अथॉरिटी नहीं रहती, जबकि राज्य के पास यह रहती है। और राज्य राज्य यानी राज्य के कानून भंग करने पर राज्य क्या कर सकता है, दंड भी दे सकता है, सजा भी दे सकता है, बल्कि समाज ऐसा नहीं कर सकता। समाज राज्य से पहले बना है और समाज क्या है, राज्य से पहले बना है। जब मनुष्य संगठित नहीं था, जब मनुष्य संगठित नहीं था, घुमक्कड़ तथा कबीलों के रूप में रहता था। जब जब मतलब मनुष्य संगठित नहीं था, एक साथ नहीं रहता था, उससे पहले मतलब जब घुमक्कड़ और कबीलों के रूप में रहना रहता था, यानी घुमक्कड़ यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर रहता था, तब भी वहाँ समाज था। और तब भी वहाँ पर क्या था, समाज था, यानी कि मतलब जो लोग हैं वो समाज अलग अलग जातियों में, अलग अलग वर्गों में बटे हुए थे। तो यानी कि जब उनमें राज राज मतलब राज्य से पहले बना है और जब राज्य नहीं था समाज, तब भी उनमें था। और तब भी क्या है, लोग अपने अपने समाज जाति या वर्ग के हिसाब से अलग अलग कबीलों में बटे हुए थे। राज्य का विकास बाद में हुआ है, जब मनुष्य ने सभ्यता से तथा संगठित होकर रहना सीखा। राज्य मनुष्य के राजनीतिक पहलू से संबंधित है और राज्य किससे संबंधित है? मनुष्य के राजनीतिक पहलू से संबंधित है और समाज व्यक्ति के नैतिक पहलू से संबंधित है। पांचवा है, समाज के लिए क्षेत्र आवश्यक नहीं है, राज्य के लिए है। यानी कि समाज के लिए कोई क्षेत्र आवश्यक नहीं है, एक विशेष कोई क्षेत्र आवश्यक नहीं है, जबकि राज्य के लिए है, क्योंकि राज्य के लिए भूमि आवश्यक है, उसकी एक सीमा होती है, वहीं पर राज्य, बल्कि समाज के लिए ऐसा नहीं है। कोई भी अलग अलग समाज अलग अलग देश में भी मिल सकता है अलग अलग जगह पर भी मिल सकता है। समाज स्थानीय भी और अंतर्राष्ट्रीय भी हो सकता है, समाज स्थानीय भी हो सकता है, यानी कि किसी एक जगह का भी हो सकता है, और अंतर्राष्ट्रीय यानी कि अलग अलग राष्ट्रों में भी यह पाया जा सकता है। अब हम देखेंगे कि राज्य का विकास किस प्रकार हुआ है। तो राज्य का विकास मनुष्य की सामाजिकता व समूह बनाकर रहने की प्रकृति के कारण वे मनुष्य कारण वे आदि मनुष्य भी जो शिकार द्वारा निर्वाह करते थे टोली बनाकर। यानी क्या हुआ है कि मनुष्य की सामाजिकता में समूह बनाकर रहने की प्रवृत्ति के कारण वे इकट्ठा होकर रहते थे, जिसके कारण क्या आदि मानव जो क्या करते थे, शिकार करते थे और अपना जीवन मतलब जानवरों का कच्चा मांस खाकर भरते थे और वे टोली बनाकर रहते थे। उनमें भी एक प्रकार का संगठन विद्यमान था। उनमें भी क्या था, एक प्रकार का संगठन विद्यमान था। मनुष्य ज्यादा दिनों तक शिकारी व असभ्य दशा में नहीं रहा। और मनुष्य क्या हुआ, मतलब बहुत ज्यादा समय तक शिकारी, यानी शिकारी क्या कि मतलब ऐसे कच्चा मांस खाने वाले और जानवरों को मारकर अपना पेट भरने वाले और असभ्य दशा में नहीं रहा। धीरे धीरे उन्नति करता हुआ वह सभ्यता की ओर बढ़ने लगा। उसकी यह उन्नति दो ढंग से हुई, कृषक रूप में और पशुपालक रूप में। यानी कि उसकी उन्नति पहले कैसे हुई, सबसे पहले दो रूपों में हुई, दो ढंग से हुई। पहला कृषक के रूप में, यानी वह कृषि कर कर खाने लगा और मतलब कृषि करने लगा, मतलब अनाज वगैरह उगाने लगा, जिससे कि वह अपना पेट भरता। और दूसरा पशुपालक के रूप में, यानी जब उसे पशुओं की पहचान हो गई, गाय वगैरह ऐसी चीजों की पहचान हो गई, तो उसने क्या करा, पशु पशु पालना शुरू कर दिया, जिससे कि वह अपना पेट भरते थे। अब हम देखेंगे कि इनमें कौन कौन से कौन कौन से वर्ग थे और किस प्रकार ये बटे हैं। तो कृषक और पशुपालक जातियां, कुछ प्रदेश ऐसे थे जो कृषि के लिए अधिक अनुकूल थे, यानी कुछ स्थान ऐसे थे राज्य में जो खेती करने के लिए बहुत ही अच्छे थे। नदियों की घाटियां और जलाशयों के किनारे की जमीनें खेती के लिए अधिक उपयुक्त थी, यानी कि नदी की घाटियां और जलाशयों के किनारे, यानी जला जो तालाब वगैरह उनके किनारे जो थे, नदियों के जो किनारे थे, वो खेती के लिए बहुत ही अच्छे थे। वहाँ अनाज सुगमता के साथ उत्पन्न हो सकता था। तो खेती का ज्ञान हो जाने पर जो लोग इन प्रदेशों में आए वे क्या करने लगे, खेती करने लगे और उन्हें कृषक कृषक वर्ग कहा गया।
और क्या हुआ? और यहाँ पर वह अपने जानवरों को भी पालते, उन्हें घास चारा खिलाते, जिससे कि उन्हें दूध वगैरह की भी प्राप्ति होती। दूसरा है प्रारंभिक राज्य। खेतों के परिज्ञान के कारण जिन प्रदेशों पर स्थिर रूप से बसकर मनुष्यों ने सबसे पहले अपनी बस्तियों का विकास शुरू किया, उनमें सबसे प्रमुख निम्नलिखित थे। पहला, पश्चिमी एशिया में यूफ्रेटिस और टिग्रिस नदियों की घाटी। दूसरा, उत्तरी अफ्रीका में नील नदी की घाटी। तीसरा, भूमध्य सागर में एजियन सागर के तटवर्ती प्रदेश और विविध द्वीप जिसमें, जिनमें क्रीट सर्वप्रथम था। चौथा, चीन में हांगकांग, हांग ओ और पियांगतसे कियांग नदियों की घाटियाँ। पांचवा, भारत में सिंधु नदी घाटी। तीसरा है प्रारंभिक राज्यों का रूप किस प्रकार का है वो हम देखेंगे। तो प्रारंभिक राज्यों का रूप, इन प्राचीनतम राज्यों में शासन का क्या स्वरूप था, इस बात का ज्ञान प्राप्त करने के लिए हमारे पास कोई साहित्यिक साधन नहीं है। इन राज्यों की दशा पर प्रकाश डालने वाले कोई ग्रंथ अब तक उपलब्ध नहीं हुए हैं। पुरातत्व द्वारा जो कुछ ज्ञात हो सका उसके आधार पर इतिहासकारों का मत है कि इन राज्यों में, और कुछ इतिहासकार ये मानते हैं कि राज्यों में जो शासन का जो स्वरूप था वो क्या था, देवीय था। यानी देवीय क्या होता है, यानी कि जो भगवान या ईश्वर के द्वारा बनाया गया है वो होता है देवीय। तो उनका स्वरूप ये कैसा मानते हैं, देवीय मानते हैं। ये लोग देवी देवता पर विश्वास रखते थे और उनकी पूजा के लिए विशाल मंदिरों का निर्माण करते थे। शासन का कार्य या तो देवता के पुजारी पुरोहित के अधीन था और या राजा को ही देवी के रूप में स्वीकृत किया जाता था। यानी कि ये किसको मानते थे, शासन का कार्य या तो देवता के पुजारी यानी पुरोहित के अधीन था, या फिर वह किसके अधीन मानते थे, राजा को ही क्या मानते थे, देवी देवी रूप में स्वीकृत किया जाता था। यानी कि उसको राजा को क्या मानते थे, ये देवता मानते थे। सर्वधारण जनता का शासन में कोई हाथ नहीं होता था और सर्वधारण जो जो जनता है उसका शासन में कोई हाथ नहीं होता था। वह वह कौन संभालता था, राजा संभालता था। जनता का बड़ा भाग दासों की स्थिति में था और जनता का एक बड़ा भाग किस स्थिति में था, दासों में था। यानी कि समाज अलग अलग भागों में बटा हुआ था। एक था मतलब जैसे साहूकार वर्ग, राजा वर्ग, व्यवसायी वर्ग, व्यापारी वर्ग और कुछ वर्ग जो थे वह दासों में था और एक बड़ा वर्ग दासों में दस दासों की स्थिति में था। इन बस्तियों पर पड़ोस में रहने वाले पशुपालक लोग प्राय आक्रमण करते रहते थे और इन पर क्या होता था, पड़ोस में रहने वाले जो पशुपालक जो लोग होते थे वह इन पर प्राय क्या करते थे, आक्रमण करते रहते थे। जब कोई जाति इन बस्तियों को जीतकर अपने अधीन कर लेती थी तो वहां के पूर्व पूर्व निवासी सभ्य लोगों को अपना दास बना लेती थी।
यूनानी या ग्रीक नगर राज्य तो संसार की इन प्राचीन प्राचीन सभ्यताओं को आर्य जाति ने नष्ट किया। इन आर्यों ने ग्रीस में अनेक छोटे छोटे राज्य कायम किए। ग्रीस में बहुत सी पहाड़ियाँ हैं, यानी ग्रीस में क्या है, बहुत सारी पहाड़ियाँ हैं, छोटे छोटे पर्वत हैं, पहाड़ियाँ हैं, जिनके कारण वह देश बहुत सी घाटियों में विभक्त है। और जिसके कारण ग्रीस क्या है, यानी ग्रीस में क्या है, बहुत सारी पहाड़ियाँ हैं, जिसके कारण वह क्या है, बहुत सारी घाटियों में वो देश है, जो ग्रीस देश है वो विभक्त है, यानी कि बटा हुआ है। आर्यों की ग्रीस शाखा के विविध, यानी कि जन, इन विविध घाटियों में बस गए और उनके राज्य एक दूसरे से पृथक रहे। यानी क्या हुआ, ग्रीस शाखा के विविध जन यानी लोग अलग अलग घाटियों में बस गए और उस राज्य के जो जो उस राज्य के एक दूसरे से पृथक रहे, यानी कि उस राज्य के भागों में अलग अलग रहे, बहुत सारी घाटियों में बटा, बट, मतलब पहाड़ियों में पहाड़ियों में था तो अलग अलग घाटियों में बटा हुआ था, तो लोग अलग अलग रहने लगे और जिससे क्या हुआ, सभी एक दूसरे से अलग अलग या पृथक रहे। इन ग्रीस राज्यों की संख्या सैकड़ों में थी और इन ग्रीस जो राज्य है उनकी संख्या किसमें थी, सैकड़ों में थी। सैकड़ों में क्यों थी? क्योंकि पहाड़ियां थी, देश अलग अलग घाटियों में विभक्त था इनका, तो अलग अलग जगह लोग, लोग रहते थे। तो क्या हुआ, इनकी राज, इनकी संख्या जो थी वो राज्यों की वो सैकड़ों में थी, यानी बहुत सारी, बहुत अधिक थी या सैकड़ों में थी। रोम का सार्वभौम साम्राज्य, अब हम देखेंगे कि रोम का सार्वभौम सार्वभौम साम्राज्य क्या है, क्या था। यूरोप की आर्य जातियों ने जो बहुत से छोटे छोटे राज्य स्थापित किए थे, यानी कि यूरोप की आर्य जातियों ने जो बहुत छोटे छोटे राज्य स्थापित किए थे, यानी बहुत छोटे छोटे राज्य जिनकी स्थापना की थी, शीघ्र ही वह एक साम्राज्य के अधीन हो गए। वह जल्दी ही क्या हुए, एक साम्राज्य के अधीन हो गए। इन साम्राज्य का निर्माण रोम द्वारा किया गया था और इस साम्राज्य का निर्माण किसके द्वारा किया गया था, रोम के द्वारा किया गया था। ग्रीस नगर राज्यों की स्वतंत्रता का मैसीडोन के राज्य फिलिप ने यंत्र किया था और ग्रीस राज्यों की स्वतंत्रता का मैसीडोन के राजा फिलिप ने, ग्रीस नगर राज्यों की स्वतंत्रता का अंतर किसने किया था, मैसीडोन के राजा फिलिप ने किया था। पर फिलिप और सिकंदर द्वारा स्थापित मैसीडोनियन साम्राज्य भी देर तक स्थिर नहीं रहा, यानी देर तक वह भी स्थापित नहीं रहा। ग्रीस के पश्चिम में इटली में एक नगर राज्य था जिसका नाम क्या था, रोम था। यह इटली के मध्य में टाइबर नदी के तट पर स्थित था। इसकी स्थापना 723 ईस्वी पूर्व में हुई थी। शुरू में यह उसी प्रकार का एक नगर राज्य था जैसे कि ग्रीस में स्पार्टा व एथेंस और भारत के विदेह या साक्ष्य शाक्य आदि थे। पर धीरे धीरे रोम ने न केवल संपूर्ण इटालियन नगर राज्य को जीतकर अपने अधीन कर लिया, अपितु ग्रीक, इगेनियन, इगियन सागर के विविध द्वीप, मिस्र, एशियन माइनर, फ्रांस, स्पेन और ब्रिटेन आदि सुदूरवर्ती, यानी कि जो दूर के हैं, सुदूरवर्ती हैं, प्रदेशों के विविध राज्यों को भी जीतकर एक विशाल सार्वभौम साम्राज्य की स्थापना की। सार्वभौम क्या होता है? जो सभी जगह सभी जगह जहाँ जहाँ पर जिसके छोटे छोटे राज्य हो या सभी जगह जिसका जिसका शासन मतलब जिसका शासन उपस्थित हो, तो सार्वभौम समाज की स्थापना की। अब हम देखेंगे सामंत पद्धति, फ्यूडल सिस्टम क्या है। तीसरी सदी में रोमन साम्राज्य पर जर्मनी जातियों के जो आक्रमण हुए थे वे कई सदियों तक जा, जारी रहे। यानी तीसरी सदी में क्या हुआ कि रोमन जो साम्राज्य है उस पर जर्मन जातियों के जो आक्रमण हुए वे कई सदियों तक चलते रहे। इन आक्रमण आक्रमणों के कारण रोमन साम्राज्य छिन्न भिन्न हो गया, यानी कि वह बहुत पूरी तरीके से अलग अलग हो गया, परेशान छिन्न भिन्न हो गया। विविध जर्मन जातियों के सरदारों ने रोमन साम्राज्य के भग्नावेश पर अपने बहुत से छोटे छोटे राज्य कायम किए। इन राज्यों की संख्या सैकड़ों में थी। इनके अतिरिक्त जो प्रदेश जर्मन आक्रमणों से बच गए थे उन पर पुराने रोमन युग के जागीरदार या राज कर्मचारी स्वतंत्रता के साथ शासन करने लगे थे। कई कोई कोई प्रदेश ईसाई महंतों के हाथ में थे और कई बड़े व्यापारिक नगरों में व्यापारियों के समूह, कारपोरेशन या निगम स्वतंत्रता के साथ राज्य करते थे। अब हम देखेंगे राष्ट्रीय राज, नेशन स्टेट। सामंत पद्धति के खास और शक्तिशाली केंद्रीय राजाओं के विकास के कारण फ्रांस, इंग्लैंड और स्पेन सदृश राज्यों को उन्नति का बहुत उत्तम अवसर हाथ लगा। आंतरिक व्यवस्था और शांति किसी भी देश की उन्नति में बहुत ही सहायक सिद्ध होती है। सामंत पद्धति के कारण पहले इन देशों में व्यवस्था का सर्वथा अभाव था। शक्तिशाली केंद्रीय शासन के स्थापित हो जाने से ये देश उन्नति की दौड़ में बहुत आगे निकल गए। इस स्थिति का एक महत्वपूर्ण परिणाम हुआ कि फ्रांस, इंग्लैंड आदि जिन देशों में शक्तिशाली केंद्रीय शासन स्थापित हुए उनमें एक प्रकार की एकता की भावना भी उत्पन्न होने लगी। फ्रेंच राजा द्वारा शासित सब प्रदेश एक थे और अपने राजा के राज्य को एक देश समझते थे। इस दशा का परिणाम यह हुआ कि धीरे धीरे फ्रांस एक राष्ट्र बनने लगा, यानी कि वह एक अलग राष्ट्र के रूप में उभरने लगा और उसके निवासियों में राष्ट्रीयता की अनुभूति का विकास होने लग होने लगी और यह प्रक्रिया इंग्लैंड, स्पेन, रूस आदि देशों में भी हुई। राज्य का भावी विकास। अब हम देखेंगे कि राज्य का भावी विकास किस प्रकार हुआ। तो विकास की जिस प्रक्रिया द्वारा प्राचीन काल से छोटे छोटे देवसत्तात्मक राज्य वर्तमान युग के राष्ट्रीय राज्यों के रूप में परिणत हुए, उसका अभी अंत नहीं हो गया है। राज्य संस्था के क्षेत्र में विकास की प्रक्रिया भी जारी है। राज्य का यह विकास दो दिशाओं में हो रहा है, पहला शासन पद्धति और राज्य के कार्य क्षेत्र के विषय में और दूसरा राज्य के पारस्परिक संबंधों के विषय में। अठारहवीं सदी में लोकतंत्रवाद लोकतंत्रवाद की जो लहर शुरू हुई थी, उसका स्वरूप अब निरंतर परिवर्तित हो रहा है। केवल राजनीतिक क्षेत्र में स्वतंत्रता और समानता को अब पर्याप्त नहीं समझा जाता। अब यह आवश्यकता भी अनुभव की जाती है कि आर्थिक क्षेत्र में भी मनुष्य पूर्णतः स्वतंत्र और एक दूसरे के समान स्थिति रखने वाले हो। इसी कारण समाजवाद के लिए आंदोलन का प्रारंभ हुआ और समाजवाद के सिद्धांत को किसी न किसी रूप में संसार के बहुसंख्यक राज्यों ने अपना लिया। समाजवाद की व्यवस्था का अनुसरण कर राज संस्था का जो स्वरूप अब विकसित हो रहा है, वह 19वीं सदी के लोकतांत्रिक राज्यों से बहुत भिन्न है और बहुत या फिर बहुत अलग है। अब हम देखेंगे बच्चों की राज्य के विकास क्रम की क्या विशेषताएं हैं। राज्य का विकास सरलता से जटिलता की ओर हुआ है, यानी कि पहले राज्य का विकास मतलब सरल था और अब जटिलता की ओर यह बढ़ता जा रहा है। तो राज्य का विकास कैसे हुआ है? राज्य का विकास सरलता से जटिलता की ओर हुआ है। दूसरा है, प्रारंभ में राज्यों की जनसंख्या कम थी और क्षेत्र छोटा था। पहले क्या हुआ करता था कि राज्यों की जनसंख्या कम थी, यानी कि राज्य में जो रहने वाले जो नागरिक है या जो व्यक्ति है उनकी जनसंख्या कम थी और क्षेत्र कैसा था? छोटा था। पहले क्या था, मतलब अपने अपने छोटे छोटे क्षेत्रों में लोग राजा रहते थे, उन पर राज्य करते थे और वहाँ की जनसंख्या क्या थी, कैसी थी? कम थी। पहले सुविधाएं भी बहुत ज़्यादा कम थी, तो क्या होता था, मतलब ऐसी स्वास्थ्य सेवाएं नहीं थी जिससे कि मतलब बर्थ रेट, जन्म दर, जन्म दर भी अधिक थी और मृत्यु दर भी अधिक अधिक थी, यानी लोग पैदा भी अधिक संख्या में होते थे और मरते भी अधिक संख्या में थे, जिससे क्या हुआ, पॉपुलेशन थी जो हमारी जो जनसंख्या है वो भी कम रही। तो प्रारंभ में कैसे राज्यों की, राज्य की जनसंख्या कम थी और क्षेत्र भी छोटा था। तीसरा है, राज्य के विकास के साथ साथ नागरिकों में राजनीतिक चेतना का भी विकास होता गया, यानी राज्य के विकास विकास के साथ साथ नागरिकों में क्या हुआ, राजनीतिक चेतना का भी विकास होता गया। राज्य के विकास के प्रारंभिक स्तरों पर राज्य और धर्म एक दूसरे से संयुक्त थे। राज्य के विकास के प्रारंभिक स्तरों पर सामान्यतः निरंकुश शासन व्यवस्थाएं थी जिनमें व्यक्तिगत स्वतंत्रता को स्थान प्राप्त नहीं था। तो बच्चों, आज हमने इस वीडियो में पढ़ा है हमारा अध्याय, हमारा लेसन, राज्य की अवधारणा, आवश्यकता, तत्व, संप्रभुता, परिभाषा एवं लक्षण। तो बच्चों, हमारे कुछ टॉपिक्स हमने पार्ट वन में पढ़ लिए हैं और हमारे इस अध्याय के कुछ जो टॉपिक्स बच गए हैं वो हम पार्ट टू में पढ़ेंगे। तब तक के लिए थैंक यू.